हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि BODMAS के प्रश्न को हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है जो कि BODMAS का है, इसको हम लोग हल करने के लिए सीखेंगे। देखिए आपको सबसे पहले छः बटा दो को इसी तरह से लिख लेना है और यहाँ पर जो भाग का चिन्ह है इसको आपको गुना के रूप में बदल देना है। देखिए जब भी भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलता है तो इसके बाद वाला जो संख्या होता है इसको आपको पलट देना है। चार चल जाएगा ऊपर और तीन आ जाएगा नीचे। इसके इधर देखिए जो भी संख्या है आपको देखिए इसी तरह से लिख लेना है, यानी दो बटा चार प्लस नौ बटा तीन माइनस चार बटा छः। देखिए इस तरह से लिखने के बाद अब आपको यहाँ पर संख्या को काटना है, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक के संख्या को हम लोग काटेंगे। देखिए चार से चार या दोनों संख्या एक एक बार में कट जाएगा। यहाँ पर देखिए दो है और यहाँ पर भी दो है, यह दोनों संख्या भी एक एक बार में कट जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर छः है और यहाँ पर तीन, यह दोनों संख्या भी आपस में कटेगा। तीन से तीन को काटें यह कटेगा एक बार में, तीन से छः को काटें यह कट जाएगा दो बार में। यानी देखिए गुना बनाने के बाद कितना आ गया, ऊपर में देखिए जो भी संख्या है इसका हम लोग गुना कर लेंगे। दो से गुना एक में करें यह होगा दो, दो से गुना एक में करें यह होगा दो। अब देखिए इसके बट्टा में यहाँ पर देखिए तीन जगह पर एक है, अगर आप एक का गुना करते हैं तो वह एक ही रहेगा। इधर देखिए जो भी संख्या है आपको इसी तरह से लिख लेना है, यानी नौ बट्टा तीन माइनस चार बट्टा छः। अब देखिए आपको इसको हल करने के लिए आपको सबसे पहले जो भी नीचे में संख्या है इसका आपको एलसीएम को निकालना है, यानी एक तीन और छः का। देखिए आपको एक का एलसीएम को नहीं निकालना है, आपको तीन और छः का एलसीएम निकालना है। तो चलिए हम लोग तीन और छः का एलसीएम को निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर यह लग जाएगा तीन से, तीन से तीन में भाग लग जाएगा एक बार में, तीन से छः में लग जाएगा दो बार में। देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना कर लेंगे, यानी तीन गुना दो यह हो जाएगा छः। एलसीएम कितना निकल करके आ गया, वह हो गया छः। तो आपको छः को लिख देना है इसके नीचे। अब देखिए आपको एक का पहाड़ा पढ़ना है और छः को लाना है, यह आ जाएगा छः बार में। अब आपको छः से गुना करना है इसके ऊपर वाले संख्या में, यानी दो में। छः से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा बारह। अब देखिए आपको तीन का पहाड़ा पढ़ना है और छः को लाना है, यह आ जाएगा दो बार में। अब आपको देखिए दो से गुना करना है इसके ऊपर वाले संख्या यानी नौ में, यह हो जाएगा अठारह। देखिए यहाँ पर जोड़ का चिन्ह है तो आपको जोड़ का चिन्ह को लगा करके अठारह को लिख देना है। यहाँ पर देखिए घटाव का चिन्ह है तो आपको सबसे पहले यहाँ पर घटाव का चिन्ह को लगा लेना है।
अब आपको देखिए छः का पहाड़ा पढ़ना है और छः को लाना है, यह देखिए आ जाएगा एक बार में। अब आपको देखिए एक से गुना करना है इसके ऊपर वाले संख्या में, यानी चार में, यह हो जाएगा चार। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या जोड़ के रूप में है इसको आपस में जोड़ लेना है, यानी बारह और अठारह को जोड़ें तो यह हो जाएगा तीस। और देखिए यहाँ पर माइनस में है चार, तो आपको माइनस में लिख देना है चार को। और देखिए इसके बट्टा में है छः, तो आपको बट्टा में छः को भी लिख लेना है। अब देखिए तीस में से चार को घटाना है, यह हो जाएगा छब्बीस। और यहाँ पर देखिए बट्टा में है छः। अब देखिए यहाँ पर जो संख्या आया है यह दो से कटने वाला है, तो यह दोनों संख्या को आपको दो से काटना है। दो से दो को काटें, यह कट जाएगा एक बार में। दो से छः को काटें, यह कट जाएगा तीन बार में। अब आपको देखिए दो से छः को भी काटना है, यह कट जाएगा तीन बार में, यानी आंसर कितना आ गया, वह आ गया तेरह बट्टा तीन। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि इस तरह का जो BODMAS का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।